Welcome students, SBVM school online study. आज का हमारा टॉपिक है NARRATION CLASS 9 PART 7। आप जानते हैं कि हम इन दिनों नरेशन के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे हैं और इससे पहले हम सारे रूल्स वगैरह के बारे में और सारे चार्ट वगैरह के बारे में जानकारी दे चुके हैं। और पिछले वीडियो में मैंने आपको असर्टिव सेंटेंसेस के बारे में जानकारी दी थी। आज मैं आपको उन सेंटेंसेस के बारे में बताने जा रही हूँ जो हैबिचुअल, हिस्टोरिकल या यूनिवर्सल ट्रूथ होते हैं, जिनमें कोई भी बदलाव नहीं होता। तो पहला सेंटेंस हम देखते हैं। पहला हमारा सेंटेंस है यूनिवर्सल ट्रूथ, यानी कि सार्वभौम सत्य। वे सेंटेंस जो सार्वभौम सत्य हैं, ना बदलने वाले, जो हमेशा वैसे ही रहते हैं, इनमें कोई भी बदलाव नहीं होता। जब रिपोर्टेड स्पीच में यूनिवर्सल ट्रूथ हो तो आप सेंटेंस देखते हैं, the teacher said commas the sun rises in the east. Sun rises in the east, सबको मालूम है सूर्य पूर्व में उदय होता है, तो इसमें कोई भी बदलाव नहीं होगा। तो जब हम इस सेंटेंस को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे तो हम क्या लिखेंगे, द टीचर सेड, इसमें सेड में कोई चेंज नहीं होगा क्योंकि ऑब्जेक्ट नहीं दिया हुआ। That connective word लगेगा कोमास की जगह, the sun rises in the east. बाकी पूरे सेंटेंस में कोई बदलाव नहीं है, पूरा का पूरा सेंटेंस वैसे का वैसा ही लिखा जाएगा। नेक्स्ट सेंटेंस की ओर चलते हैं। The teacher said commas the earth is round. अध्यापक ने कहा पृथ्वी गोल है। अब इस ऐसा सेंटेंस है जिसमें बदलाव के कोई चांसेस नहीं है, तो हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट जब बनाएंगे तो हम क्या करेंगे, the teacher said connective word that the earth is round. Sentence में कोई बदलाव ना करते हुए पूरा का पूरा सेंटेंस वैसे का वैसे ही लिख देंगे। अब हम अगले सेंटेंस की ओर चलते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा हैबिचुअल फैक्ट, यानी कि आदत से, आदत में शामिल जो सेंटेंस होते हैं। सेंटेंस के द्वारा समझते हैं। He said commas dogs bark at strangers.
कुत्ते अजनबियों पर भौंकते हैं, ये उनकी आदत होती है, जब भी उन्हें कोई अजनबी दिखाई देते हैं तो वे उन पर भौंकते हैं। तो इस सेंटेंस को जब हम बनाएंगे डायरेक्ट से इनडायरेक्ट तो हम क्या करेंगे, he said that dogs bark at strangers. हम सिर्फ यहाँ जो कैपिटल लेटर में डी लिखा गया था डॉग्स का, उसे स्मॉल लेटर में चेंज करेंगे। इसके अलावा पूरे सेंटेंस में कोई बदलाव नहीं होगा। नेक्स्ट सेंटेंस की ओर चलते हैं। She said commas it snows in high mountains in the winter. उसने कहा सर्दियों में ऊंचे पहाड़ों पर बर्फ पड़ती है। है नेचुरल बात है, प्रकृति का नियम है कि सर्दियों में बर्फ पड़ती है, तो यहाँ भी सेंटेंस में कोई चेंज नहीं होगा। तो हम क्या बनाएंगे डायरेक्ट से indirect, she said that it snows in high mountains in the winter. कोई भी किसी प्रकार का बदलाव नहीं होगा, पूरा का पूरा सेंटेंस वैसे का वैसा ही उतार देंगे। अब हम आगे चलते हैं हिस्टोरिकल फैक्ट, ऐतिहासिक फैक्ट। अब हमारे पास सेंटेंस है the teacher said, अध्यापक ने कहा, India got freedom in 1947, कि भारत को आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस को प्राप्त हुई। अब ये ऐसी बात है जिसमें बदलाव नहीं कर सकते, तो ये सन, जो सेंटेंस है ये हमारा ऐतिहासिक तथ्य है कि भी भारत को आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस में प्राप्त हुई, इसमें हम कोई बदलाव नहीं कर सकते। तो हम इस सेंटेंस को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाएंगे तो क्या करेंगे, the teacher said that India got freedom in 1947। किसी प्रकार का सेंटेंस बनाते समय टेंस में चेंज नहीं करेंगे। अब हम नेक्स्ट टॉपिक की ओर चलते हैं, प्रोवर्ब्स यानी कि कहावतें। अब जब कहावतें आती हैं, मुहावरे होते हैं, तो यहाँ भी जैसी की जैसी कहावत या मुहावरे कहे जाते हैं वैसा के वैसा ही उन्हें रिपीट किया जाता है, उनमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जाता। एग्जाम्पल के द्वारा देखते हैं। Sita said commas honesty is the best policy. अब यहाँ कहा गया है कि ईमानदारी एक अच्छी नीति है। अब ईमानदारी अच्छी नीति है तो ये है, इसमें बदलाव का कोई मतलब ही नहीं है। तो ऐसे सेंटेंस को जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे तो सेंटेंस वैसा का वैसा रहने देंगे, ओनली फॉर जो कैपिटल लेटर था एच उसे चेंज कर देंगे। तो क्या करेंगे sentence, Sita said that Honesty is the best policy. बस हमने सिर्फ लेटर में चेंज किया, बाकी पूरा का पूरा सेंटेंस वैसे का वैसे ही रहेगा। Honesty is the best policy. Next sentence की ओर चलते हैं। The teacher said commas fortune favours the brave. अध्यापक ने कहा भाग्य भी बहादुरों का साथ देता है। ये सबको मालूम है, कहावत भी है, कहा भी गया है और वैसे भी है। जो बहादुर लोग होते हैं भाग्य भी उनका साथ देता है, यानी कि आप कुछ करोगे तभी प्राप्त होगा। तो इस सेंटेंस को जब डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे तो हम क्या लिखेंगे? The teacher said that the fortune favours the brave. Same sentence है, कोई बदलाव नहीं है। नेक्स्ट सेंटेंस की ओर चलते हैं। ये है मैथमेटिकल फैक्ट। मैथमेटिकल फैक्ट भी होता है, तो आप जैसे दो और दो चार होते हैं, ऐसे ही फोर और फोर एट होते हैं। सेंटेंस है यहाँ, he said commas four and four is eight. चार और चार आठ होते हैं या हैं। चार और चार आठ हैं, सबको मालूम है कि चार और आठ चार आठ हैं। तो इस सेंटेंस में कोई बदलाव नहीं करेंगे, इस सेंटेंस को भी वैसे ही लिखेंगे। He said that four and four is eight. अब जैसा कि हमने देखा, इन सेंटेंसों में कोई बदलाव नहीं था, कोई टेंस में चेंज नहीं था और किसी प्रकार का कोई इसमें टाइम भी नहीं बताया गया था। जैसा सेंटेंस दिया गया था हमने वैसा का वैसा लिखा। इसमें हमें बस इन बातों का ध्यान रखना है कि हमारा जो सेंटेंस है वो क्या बता रहा है, वो यूनिवर्सल ट्रूथ है, हिस्टोरिकल फैक्ट है, मैथमेटिकल फैक्ट है, प्रोवर्ब है। बस हमें इन्हीं बातों का ध्यान रखना है और हमें उसको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट चेंज करना है। यदि हम इन बातों का ध्यान रखेंगे तो हमारा सेंटेंस कभी भी गलत नहीं होगा। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। अब हम अगले सेंटेंसेस की ओर चलते हैं। Thank you.